नमश्कार न्यूज लाइव राजस्तान पर इस वक्त खबर आ रही है राजदानी जैपूर के हर्माडा से ट्रेक्टर ट्रोली के मालिकों ने पिसीसी सचीव मोहन डागर को सौपा ग्यापन डागर ने इस संब्ध में कहा कि खान विबाग ट्रेक्टर ट्रोलियों को व्यवसाइक करने के लिए रावाना पढ़शी नहीं दे रहा है परिवहन विबाग से जारी विज्यप्ति में लिखा है कि ट्रेक्टर का व्यवसाइक पंजी करण करवाना जरूरी है डागर ने मौकय पर ही इस संबंद में परिवहन एम्म खान मंत्री ते टेलीफोन पर इस संबंद में वारत लाब की और तहां कि ट्रैक्टर क्रिशी कारे में भी काम आता है और छेजा पत्थर परिवर्ण में भी काम आता है ट्रोलियों का तो वेवसाइक पंजी करवाना तो वेभारिक है तथा ट्रेक्टरों का वेवसाइक पंजी करवाना वेभारिक है मंत्री ने इस बात को जायद माना डागर ने वाहन मालिकों को बरसा दिलाए कि सरकार को आपकी पूरी बात अवगत कराई जाएगी आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होने देंगे डागर ने इस संबन में बताया कि वाहन स्वामी ट्रोली का तो वेवसाइक पंजी करण करवा सकता है पर इसके साथ ट्रेक्टर का करवाता है तो दोनों का इंशॉरेंस वे अन्य खर्चर डबल हो जाता है जिससे वाहन स्वामी को बचत नहीं हो पाती है इस विशे को ध्यान में रखते हुए सरकार को इस संबन में ध्यान देना चाहिए इस नियम को लागो होने के बाद हजारों लोग वेरोजगार हो गए है इस मौके पर संजे चौधरी, बुकेश गूजर, दीपुरा, सुरेश शर्मा, अंसरा चौधरी, लक्षमन बैर्वा, भवरलाल गूजर, शिवराज उदै, उदैपुरिया सहित अन्य लोग मौजूद थे जो परिवेन करते हैं टेक्टर ट्रोली वाड़े, पत्रों का, कल से इनको रवाना देना बंद कर दिया तो सब लोग इकटे होके आये कि साब हम टेक्टर जो ट्रोलिया हमारी उनको हमने पहले से कॉमर्शल करा रखा है और टेक्टरों को कोमर्शल नहीं करवा सकते हैं यूकि टेक्टर ट्रोली टेक्टर तो हमारे खेती में भी काम आते हैं इन सब लोगों का कहना है और ये बात भी सही है तो मैंने परिवेन मंत्री से बात की प्रताफ सिंग खत्रयवाजी से तो उन्दोने कहा कि हमारी सरकार परकार का कोई आती है वह पैक्र का मर्चनी संदेपार्टों को ने कल एता है लेकिन ट्रेक्टर को कोमर्चैल कराने का कोई ओर ने निकला है कि अभी हम मालुम प्ताते हैं तो लोगों में बड़ा आत्रोस है और सब लोग आज इस बात के लिए एकटे हो रखे हैं कि टोड़ी में जो लोग पत्र डालते थे परिवहन करते थे उनको रवना देना बंद कर दिया आजे तो इस बात को लेकर इतने सारे लोग बेरोजगार हो जाएंगे और सरकार को इस बात को समधन सीनता से लेना